नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी हेल्पर यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं pradhanmantri awas yojana gramin में आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप एक jharkhand के निवासी हैं, अगर आप pradhanmantri awas yojana में अप्लाई करके आप अपने घर की स्वीकृति कराना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस video में आपको बताने वाला हूँ कि pradhanmantri awas yojana का अप्लाई आप कैसे और कहां से कर सकते हैं। दूसरा नंबर पे मैं बताऊंगा कि pradhanmantri awas yojana में अप्लाई करने के लिए आपको क्या-क्या कागजात लगेगी, बोले तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगी। और साथ में यह भी बताऊंगा कि pradhanmantri awas yojana gramin jharkhand में अप्लाई की डेट कब से होगी, कब से अप्लाई होगी और इसका अंतिम डेट कब तक होगी। तो सारे इन्फॉर्मेशन आपको इस video में मिल जाएगा। तो आप इस video को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस चैनल पे भारत सरकार और jharkhand सरकार के द्वारा निकाला गया सारा योजना का अपडेट आप तक पहुंचाता हूं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि pm awas yojana gramin में आवेदन कैसे किया जाता है। मेरा मतलब है कि online किया जाता है या ऑफलाइन किया जाता है। तो यहाँ पर मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि pm awas yojana gramin में अप्लाई जो होता है वो online होता है, लेकिन आपको अप्लाई करने के लिए आपके पास पीएम आवास सॉफ्ट का आईडी और पासवर्ड होना चाहिए, जो सबके पास अवेलेबल नहीं होता है। ये आईडी पासवर्ड केवल ब्लॉक के ऑपरेटर के पास होता है। तो ऐसे में आपके पास यह सवाल फिर से आ गई है कि आप pm awas yojana में अप्लाई कैसे करें। चलिए अब मैं आपको बता देता हूं कि आपको अप्लाई कैसे और कहां पर करना है। तो pradhanmantri awas yojana में अप्लाई करने के लिए आप अपने पंचायत में पंचायत सचिव को आवेदन देकर अपना नाम पीएम आवास सॉफ्ट में चढ़वा सकते हो। और आवेदन करने के लिए जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स है, जो जरूरी दस्तावेज है, वो इस प्रकार से है। पहला नंबर है आवेदक का आधार कार्ड, पहचान पत्र जैसे वोटर कार्ड, पैन कार्ड इत्यादि। दूसरा नंबर है बैंक खाता का जेरोक्स, जहां पर आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड सब लिखा हुआ हो, वो आपको देना होगा, क्योंकि आपका जो पैसा है वो बैंक खाते में ही आता है। तीसरा नंबर है राशन कार्ड, आपको राशन कार्ड भी प्रोवाइड कराना होगा, जमा करना होगा जेरोक्स राशन कार्ड का। चौथा नंबर है मोबाइल नंबर, आपको अपना मोबाइल नंबर भी देना है, जिससे आपके पास एसएमएस आ जाए कि आपका पीएम आवास के लिए घर स्वीकृति हुई है कि नहीं हुई, तो आप मोबाइल नंबर भी दे दें। पांचवा नंबर पे है पासपोर्ट साइज फोटो, आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा, एक छोटा सा फोटो लगेगा जो फॉर्म में भरा जाता है।
और छठा नंबर है आय प्रमाण पत्र। आपको आय प्रमाण पत्र भी बनवाना है, आय प्रमाण पत्र भी आपका लगेगा। तो आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ पंचायत सचिव से मिलकर अपना पीएम आवास सॉफ्ट पे नाम चढ़वा सकते हैं और अपना पीएम आवास ले सकते हैं, अपने घर की स्वीकृति करवा सकते हैं। और अगर आपका बात पंचायत सचिव नहीं सुन रहा है तो आप अपने ब्लॉक पर जाकर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। प्रत्येक ब्लॉक पे एक आवास ऑफिस बना हुआ है, पीएम आवास ऑफिस बना हुआ है, वहां पर भी आप जाकर अप्लाई डायरेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जान लेते हैं कि pm awas jharkhand के लिए जो अप्लाई डेट वो कब से है। तो देखिए अप्लाई डेट जो है दोस्तों jharkhand में बहुत सारे जगह अभी से ही अप्लाई शुरू हो गया है और जहां जहां पर अप्लाई शुरू नहीं हुआ है वहां पर अक्टूबर से अप्लाई शुरू हो जाएगी, क्योंकि पीएम आवास का जो लिस्ट है वो इसी महीना आया है, सितंबर में जो नया लिस्ट आया है तो उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दिया हूं, जिस वीडियो को देखकर आप यह पता लगा सकते हैं कि pm awas yojana का जो फाइनल लिस्ट में आपका नाम है कि नहीं है। तो मैं वहां पर सारी जानकारी दिया हूं कि आप pm awas yojana का जो लिस्ट वो कैसे निकाले, तो उसके लिए आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।